उत्रकाशी इस्थद सल्क्यारा सुरंग में फसे 41 लोगों की जान बजाने के लिए तमाम एजिंसिया लगी हुई है विदेशी एक्सपर्ट से लेकर मशीनों और रोबोटिक्स मशीन तक की मदद ली जा रही है सुरंग के चारों तरफ से अलग-अलग रेस्क्यू अभियान चला कर उन्हें निकालनी की कोशिश हो रही है इस बीच प्रधानमंत्री कार्याले के पूर्वे सलाकार भासकर खुलबे मौके पर पहुँचे उन्होंने मीडिया के साथ बात करते हुई क्या कुछ कहा सुनी बहुत अच्छा है थर्टी नाइन तक हम पहुच गये हैं हम पहुच गये हैं और उमीद रखते हैं सब ठीक होगा इस पोक टु देम अलब देम आर इन हाई स्परिट्स काम करने का पॉजिटिव इन्वार्मेंट बना हुआ है तो हुच गया है ठीक होग uredघाल Jim difficult गुच्छ झायल को अज बलकुK अटो अचीव बहुत कि झाहिए अटीनाईनदर में पहुच गयां कि monsters जो कि ऐसे थिए थाक्ष़ को करेंड पाई क हम प्रोज टेंश किर देम जेश्त ब्रवीपयार ठीक माईं प्रिधानमंत्री कार्याले की पूर्वसलाकार की चहरे पर दिख रही ये मुस्कान जाहिर करती है कि स्थती कंट्रोल में है और उमीद की जा रही है कि आज रात तक 49 लोगों को रेस्क्यू कर लिया जाएगा